नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने चौंतीस सौ उनहत्तर शिक्षकों को सौंपा नियुक्ति पत्र। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शुक्रवार को चौंतीस सौ उनहत्तर माध्यमिक शिक्षकों को टाना भगत इंडोर स्टेडियम खेलगांव में नियुक्ति पत्र सौंपा। नियुक्त होने वाले सभी शिक्षक राज्य भर के सरकारी स्कूलों में पदस्थापित किए जाएंगे। बता दें, स्कूलों में बच्चों को उनकी भाषा में शिक्षा देने के लिए अस्थायी भाषा के शिक्षकों को भी नियुक्त पत्र दिया गया, जिसमें संथाली, मुंडारी, कुड़ुक और अन्य भाषा शामिल हैं। बता दें कि ये सारे टीचर रघुवर सरकार के समय पास हुए थे, लेकिन रघुवर सरकार में बनी नियोजन नीति को कोर्ट में चैलेंज किया गया था। मामला सुप्रीम कोर्ट गया। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद उनकी नियुक्ति का रास्ता साफ हुआ और आज सभी को नियुक्ति पत्र मिला। इस मौके पर मंत्री आलमगीर आलम, सत्यानंद भोक्ता, मुख्य सचिव सुखदेव सिंह, सीएम के प्रधान सचिव वंदना डाडेल, सीएम के सचिव विनय चौबे सहित कई मौजूद रहे। Cm Hemant जाएंगे कर्नाटक, शपथ ग्रहण समारोह में होंगे शामिल। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन कर्नाटक के भावी मुख्यमंत्री सिद्धारमैया के शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने के लिए शनिवार को बेंगलुरु जाएंगे। इसकी तैयारी पूरी कर ली गई है। मुख्यमंत्री की यह यात्रा कई मायनों में अहम बताई जा रही है। बता दें, Jharkhand कांग्रेस से प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर और मंत्री आलमगीर आलम भी शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने के लिए बेंगलुरु जा रहे हैं। यहाँ बता दें कि सिद्धारमैया और डीके शिवकुमार शनिवार दोपहर साढ़े बारह बजे बेंगलुरु के कातिरवा स्टेडियम में कर्नाटक के सीएम और डिप्टी सीएम पद की शपथ लेंगे। इससे पहले दोनों नेताओं ने गुरुवार देर शाम राजभवन जाकर राज्यपाल थावरचंद गहलोत से मुलाकात की और सरकार बनाने का दावा पेश किया। इसके साथ ही राज्यपाल ने सिद्धारमैया और डीके शिवकुमार को शपथ लेने के लिए बुलाया। शपथ ग्रहण समारोह कल दोपहर साढ़े बारह बजे बेंगलुरु को कातिरवा स्टेडियम में आयोजित किया गया है। बता दें, गुरुवार देर शाम को बेंगलुरु में हुई कांग्रेस विधायक दल की बैठक में सिद्धारमैया को विधायक दल नेता को चुन लिया गया है। Jharkhand बोर्ड दसवीं बारहवीं रिजल्ट 21 मई तक। जैक बोर्ड के दसवीं और बारहवीं बोर्ड का रिजल्ट 20 या 21 मई को जारी किया जा सकता है। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने इसके स्पष्ट संकेत दिए हैं। बताया जा रहा है कि जैक बोर्ड की दसवीं और बारहवीं बोर्ड परीक्षा का परिणाम एक दिन जारी किया जाएगा। Student jac result dot com और jac dot Jharkhand dot G O V dot in पर रिजल्ट देख सकेंगे। संभावित तिथि 20 और 21 मई है। गौरतलब है कि इस वर्ष रिकॉर्ड समय में परीक्षा की कॉपियां जांची गई। अब खबरें हैं कि परिणाम को लेकर परीक्षार्थियों का इंतजार बहुत ही जल्द खत्म हो जाएगा। बता दें कि 2019 के बाद यह पहली बार है जबकि परिणाम जारी करते समय शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो हो, नहीं होंगे। 6 अप्रैल को उनका देहांत हो गया है। गौरतलब है कि संभावित तिथि को बोर्ड सबसे पहले दसवीं बोर्ड परीक्षा के परिणाम जारी करेगा, उसके बाद बारहवीं साइंस स्ट्रीम का रिजल्ट जारी किया जाएगा। पिछले कई वर्षों से परीक्षा परिणाम ऑनलाइन ही जारी किया जा रहा है।
आईईडी की चपेट में आने से 10 साल के बच्चे की मौत। पश्चिमी सिंहभूम जिले के अति नक्सल प्रभावित सुदूरवर्ती गोइलकेरा थाना क्षेत्र के रेंगड़ा हातू गांव के पास नक्सलियों द्वारा बिछाए गए आईईडी की चपेट में आने से एक बच्चे की मौत हो गई। घटना गुरुवार शाम करीब साढ़े छह बजे की बताई जा रही है, लेकिन पुलिस को इसकी सूचना शुक्रवार सुबह मिली है। बता दें, घटना के बाद इलाके में मातम पसरा हुआ है। जानकारी के मुताबिक बच्चे की उम्र महज 10 साल थी। आईईडी ब्लास्ट के चपेट में आने से एक बच्चे की मौत घटनास्थल पर ही हो गई। जहां यह घटना हुई है वह इलाका अति नक्सल प्रभावित है। इसके कारण पुलिस को इसकी सूचना शुक्रवार सुबह मिली। घटना की सूचना मिलने के बाद गोइलकेरा पुलिस घटनास्थल के लिए रवाना हो गई। Jharkhand के 32 आंदोलनकारियों को मिलती है सात हजार रुपये पेंशन। Jharkhand अलग राज्य के 32 आंदोलनकारियों को सात हजार रुपये सम्मान भत्ता मिलती है। वहीं पच्चीस सौ ग्यारह आंदोलनकारियों को साढ़े तीन हजार रुपये मिलते हैं। इसके अलावा एक हजार आंदोलनकारियों को प्रमाण पत्र दिया गया है। फिलहाल आंदोलनकारियों के बीस हजार से ज़्यादा आवेदन लंबित हैं। गुरुवार को विधानसभा की आश्वासन समिति की बैठक हुई। इसमें Jharkhand के आंदोलनकारियों को मिलने वाली सम्मान राशि और अन्य सुविधाओं का मामला आया। सभापति दीपक बिरुआ, सदस्य डॉक्टर लंबोदर महतो और अंबा प्रसाद गृह विभाग के कामकाज को लेकर नाराज थे। विभाग को छत्तीसगढ़ सहित दूसरे राज्यों में आंदोलनकारियों को मिल रही सुविधाओं से संबंधित रिपोर्ट कमेटी को देनी थी, लेकिन यह रिपोर्ट कमेटी को नहीं मिली। सभापति श्री बिरुआ ने गृह विभाग के अधिकारियों पर नाराजगी जाहिर करते हुए कहा है कि कई बार बोलने के बाद भी रिपोर्ट नहीं आ रही है। उन्हें अधिकारियों को निर्देश दिया है कि अभी इन राज्यों के पास पत्राचार या मेल के माध्यम से सूचना भेजकर बैठक में आए। पूजा सिंघल का थायराइड बढ़ा। निलंबित पूजा सिंघल का थायराइड बढ़ गया है। गुरुवार की आई रिपोर्ट में वह सामान्य से ज्यादा आया है, जिसके बाद दवाई की डोज बढ़ा दी गई है। बता दें, मनरेगा घोटाला और मनी लॉन्ड्रिंग मामले में प्रवर्तन निदेशालय की कार्रवाई के बाद न्यायिक हिरासत में होटवार जेल में बंद निलंबित आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल की स्थिति रिम्स में अभी भी स्थिर बनी हुई है। पूजा सिंघल की जांच रिपोर्ट में थायराइड बढ़ा हुआ है। उसके बाद न्यूरोलॉजी विभाग के हेड ने मेडिसिन विभाग के हेड को पत्र लिखकर एक बार पूजा सिंघल के स्वास्थ्य जांच का आग्रह किया। रिम्स में एमआरआई मशीन खराब होने की वजह से गुरुवार को भी पूजा सिंघल का एमआरआई नहीं हो सका। बता दें कि मंगलवार की शाम सर में तेज दर्द और चक्कर की शिकायत के बाद पूजा सिंघल को बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा से रिम्स के इमरजेंसी में लाया गया था। एटीएस के रिमांड पर गैंगस्टर अमन श्रीवास्तव छह दिन तक होगी पूछताछ। Jharkhand के कुख्यात गैंगस्टर अमन श्रीवास्तव को एटीएस ने अपनी रिमांड पर ले लिया है। माना जा रहा है कि एटीएस की पूछताछ में कई सफेद पोशों के खिलाफ सबूत मिल सकते हैं।
बता दें, मुंबई से गिरफ्तार कुख्यात गैंगस्टर अमन श्रीवास्तव से अगले छह दिनों तक एटीएस की टीम पूछताछ करेगी। Ranchi के बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार में बंद गैंगस्टर अमन से पूछताछ के लिए एटीएस के द्वारा अदालत में आवेदन दिया गया था। एटीएस के दलील के बाद अदालत ने अमन श्रीवास्तव से पूछताछ के लिए छह दिनों का रिमांड मंजूर कर लिया है। अब छह दिनों की रिमांड की मंजूरी मिलने के बाद Jharkhand एटीएस की टीम Ranchi के बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार पहुंची, जिसके बाद न्यायिक हिरासत में जेल में बंद अमन श्रीवास्तव को कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच Jharkhand एटीएस के मुख्यालय लेकर चली गई है। विपक्ष के पीएम पद का चेहरा कौन होगा, बयानबाजी जारी। कर्नाटक विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को करारी शिकस्त देने के बाद कांग्रेस के नेता खासा उत्साहित हैं। वर्ष 2024 लोकसभा चुनाव में विपक्ष साझा एक्का बनाकर पीएम मोदी और भाजपा को सत्ता से बेदखल करना चाहता है, लेकिन विपक्ष का चेहरा कौन होगा जो पीएम मोदी को चुनौती दे पाए। ऐसे में कांग्रेस के केंद्रीय प्रवक्ता आचार्य प्रमोद कृष्णन प्रियंका गांधी को पीएम पद का विपक्षी चेहरा बनाने की सलाह दे रहे हैं। बता दें, प्रमोद कृष्णन के बयान पर जहां जदयू के पूर्व महासचिव केसी त्यागी ने इस तरह से बयान से परहेज करने की सलाह दी है, तो Jharkhand मुक्ति मोर्चा कांग्रेस ने अपनी प्रतिक्रिया भी दी है। बता दें, Jharkhand मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि आज विपक्ष की ओर से प्रधानमंत्री को लेकर कोई बात नहीं हो रही है। सुप्रियो ने कहा है कि मोदी सरकार के खिलाफ मजबूत विपक्ष कैसे बने, इसकी कोशिश हो रही है। अभी तक नहीं हो पाया मालतो का अंतिम संस्कार। बोरियो प्रखंड के चटकी गांव की आंगनबाड़ी सेविका मालतो सोरेन का अंतिम संस्कार अब तक नहीं हो पाया है। स्वजन शव मिलने का इंतजार कर रहे हैं। अंतिम संस्कार की सारी तैयारी स्वजनों ने कर रखी है, लेकिन 16 दिन बाद भी शव न मिलने से मायूस हैं। बता दें, 18 मई तक भी शव का पोस्टमार्टम नहीं हो सका था। गत 16 मई को स्वजनों से मिलने पहुंचे सांसद विजय हंसदा को मृतका मालतो की बहन रानी ने अब तक अंतिम संस्कार के लिए शव नहीं सौंपे जाने की बात कही थी। मृतका की मां संजली टुडू ने कहा था कि 16 दिन बीत जाने के बावजूद अब तक उनकी बेटी मालतो का अंतिम संस्कार नहीं हो पाया है, इससे वे लोग दुखी हैं। मालतो सोरेन के शरीर के मिले अंग dumka मेडिकल कॉलेज में पड़ा हुआ है। चतरा में वट सावित्री पूजा स्थल पर लगी आग। वट सावित्री पूजा के दिन Jharkhand और बिहार की सीमा पर स्थित चतरा जिले में एक बड़ी दुर्घटना टल गई है। बता दें, वट सावित्री की पूजा करने के लिए भारी संख्या में महिलाएं एकत्रित हुई थी। इसी दौरान पेड़ के नीचे आग लग गई। लोगों की लापरवाही का आलम यह रहा कि आग बुझाने की बजाय उन्होंने उसका वीडियो बनाना शुरू कर दिया। मोबाइल से वहां का फोटो खींचते रहे। बाद में पुलिस ने आकर आग पर काबू पाया है। बता दें, चतरा शहर के गंदौरी मंदिर के समीप स्थित विशाल वट वृक्ष के नीचे पूजा कर रही महिलाओं की लापरवाही के कारण आग लग गई। महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र की कामना के लिए विधि विधान से पेड़ के समीप बैठकर पूजा कर रही थी।
बीज घोटाला मामले में अदालत में पेश हुए मंत्री सत्यानंद भोक्ता। बीज घोटाला मामले में तत्कालीन कृषि मंत्री सह वर्तमान नियोजन मंत्री सत्यानंद भोक्ता के डिस्चार्ज पिटीशन पर एसीबी की विशेष अदालत में शुक्रवार को सुनवाई हुई। अदालत में उपस्थित होकर मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने खुद बहस की है। खुद पर लगे आरोप को बेबुनियाद बताते हुए निर्दोष बताया। अदालत को बताया, मंत्री होने के नाते उनके द्वारा आदेश दिया गया था। कार्यादेश विभाग के अधिकारियों के द्वारा बनाया गया था। खुद के बचाव में साक्ष्य प्रस्तुत करने के लिए मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने अदालत से समय की मांग की है, जिस पर अदालत ने 5 जून की तिथि निर्धारित की। बता दें कि छियालीस पॉइंट एक जीरो करोड़ की बीज घोटाला मामले में आरोपियों पर आरोप तय किया जाना है, जिसे लेकर मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने आरोप मुक्त करने के लिए डिस्चार्ज पिटीशन अदालत में दाखिल किया था। राष्ट्रपति का Jharkhand दौरा, 4000 से अतिरिक्त पुलिसकर्मियों की होगी तैनाती। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू तीन दिवसीय दौरे पर Jharkhand आएंगी। इस दौरान वे विभिन्न कार्यक्रमों में शिरकत करेंगी। इसे लेकर Ranchi में 4000 अतिरिक्त पुलिसकर्मियों की तैनाती की जाएगी। इन सभी पुलिसकर्मियों की तैनाती 22 से लेकर 26 मई तक राजधानी Ranchi में की जाएगी, जिनमें 115 इंस्पेक्टर, 717 दरोगा और एएसआई सहित 2820 लाठी बल, तिरासी महिला लाठी बल, 35 सशस्त्र बल, बीडीएस की तीन टीम, एटीएस की दो टीम और रैफ की दो कंपनी, डॉग स्क्वाड दो, असॉल्ट चार शामिल हैं। जानकारी के मुताबिक राष्ट्रपति सबसे पहले 24 मई को दिल्ली से देवघर पहुंचेंगी। यहां पूजा अर्चना करने के बाद इसी दिन Ranchi आएंगी। धन्यवाद।